रत्नागिरी जिले के बारसू इलाके में रिफाइनरी परियोजना को लेकर गरमाए माहौल पर कांग्रेस के मुख्य प्रवक्ता अतुल लोंढे ने सरकार पर हमला बोलते हुए कहा कि जब महाराष्ट्र अस्थिर है, मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे छुट्टी पर चले गए हैं और उप मुख्यमंत्री मॉरिशस गए हैं और दोनों की हालत बादशाह बेखबर जैसी है। साथ ही अतुल लोंढे ने यह भी सवाल खड़ा किया कि जिस तरह पुलिस महिलाओं को पीट रही है, प्रताड़ित कर रही है, प्रदर्शनकारी महिलाओं के मोबाइल फोन, सोने के गहने पुलिस ले गई और अब वो चीजें वापस नहीं कर रही है। ये शिंदे फडणवीस सरकार की पुलिस जनता को बचाने के लिए है या चोरी करने के लिए। लोंढे ने चेतावनी दी है कि मुख्यमंत्री और उप मुख्यमंत्री याद रखें कि बारसू की जनता उनकी है, उनकी मर्जी के खिलाफ परियोजना को आगे नहीं बढ़ाया जाएगा और अगर मजबूर किया गया तो कांग्रेस मुंहतोड़ जवाब देगी।
महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे और उप मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस ये दोनों बादशाह बेखबर का टाइटल हासिल कर चुके हैं। एक छुट्टी पर जाते हैं, दूसरे मॉरिशस जाते हैं और यहाँ किसान से लेकर हर कोई परेशान है। इनकी पुलिस महिलाओं को केवल दौड़ा दौड़ा कर डंडे से मार ही नहीं रही, तो उनके सोने के गहने, मोबाइल ये भी चोरी कर रहे। ये पुलिस सुरक्षा के लिए है या चोरी चकारी करने के लिए है, या फिर जैसे राजा वैसे पुलिस, इसका उदाहरण दे रहे हैं। अगर बारसू की जनता या कोंकण की जनता वह प्रोजेक्ट नहीं चाहती है तो आप क्या उनका सर फोड़कर, डंडा चलाकर, गोलियां बरसाकर वो प्रोजेक्ट करना चाहते हो? कांग्रेस ये बात कतई सहन नहीं करेगी। अगर आप अत्याचार अन्याय करोगे तो आपके खिलाफ पूरी ताकत से कांग्रेस खड़ी रहेगी। फिर कहना मत, हर बात की राजनीति होती है।
कैमरा पर्सन राजकुमार मोहड़ के साथ अभिषेक पानसी, BCN news, nagpur.